देश की सुरक्षा के नाम पर मानवा अधिकार कारेकरताओं के खिलाफ हो रही कारवाई को लेकर विपक्षिदल लगातार सरकार पर हमला बोलते रहे हैं और अब कॉंग्रेस नेता दिग्विजे सिंग ने इस मामले में CGI से बड़ी मांग की है तो क्या कहा है दिग्विजे सिंग ने और किसके हक में उठाई है आवाज देखते हैं एरपोर्ट इस मामले में आरोपियों के खिलाव यू ए पिय जैसे सक्त कानून के तहट आरूप ताय किये गए दो साल बाद जनवरी 2020 में पूरे मामले की जांच एनाईयो को सौंप दी गई इस मामले में आरोपिय प्रोफेसर सोमा सैन को गिरफतार कर लिया गया था तो दूसरे आरोपी जवाहर लाल नहरू विश्विद्याले के चात्र रहे उमर खालिद भी तीन साथ से दिली की तिहार जेल में बंद है उमर खालिद पर दिली में हुए सामपरदाइक टक्राव मामले में भी गार कानूनी गतिविदी अधिनियम यू एपिय के तहत मामला दर्ज है सोमा सैन और उमर खालिद के मामले को लेकर मध्यप्रदेश के पूर वसियम दिगविजे सिंग ने सीजी आई से सवाल पुछा है उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि परम आदर्णे माननी सीजी आई यूए लोडशिप क्या प्रोफेसर सोमा सैन और उमर खालिद को जेल में रखना न्याय है मेरा हमेशा से मानना रहा है कि न्याय में देरी न्याय ना मिलने के समान है बीमा कोरेगाउं और CAA NRC जैसे दो मामले हैं आरोपी कौन हैं? किसने दलितों के लिए बोला और किसने अलपसंखकों के लिए बोला? क्या हमारा भारतिय संविधान SCST और अलपसंख्यों को सुरक्षा प्रदान नहीं करता है? क्या उनके लिए बोलना अपराद है दिगविजे ने दोनों मानवा अधिकार कारिकरताओं के लंबे समय से जेल में बंध होने के मामले पर सवाल उठाए है दीबी लाइफ की रिपोर्ट